नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं Hast Rekha में एक ऐसा विषय मणिबंध। किन चीजों, क्या क्या चीजें देखी जाती मणिबंध से, किस तरीके से मणिबंध देखा जाता है, कौन से स्थिति अगर कहा जाए मणिबंध की अच्छी होती है, सभी चीजों पे मैं आपसे कुछ चीजें मैं आपको बताऊंगा मणिबंध से संबंधित। देखिए, एक चीज समझिए कि अगर मणिबंध नहीं है, ठीक है, ये बहुत सारे लोगों के हाथ में नहीं होता है। अगर मणिबंध नहीं है, मान लीजिए, ऐसा नहीं है कि रेखाएं बेकार हो गई, रेखाएं हैं मणिबंध नहीं है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा मेहनत ज्यादा कर लेंगे, मिलेगा सब कुछ, उसमें कोई दो राय नहीं है। मणिबंध अगर कहा जाए एक सपोर्टर है, एक सपोर्ट करने वाली चीज है। जैसे हम लोग को आप मणिबंध मत दिखाइए, केवल हाथ की रेखा दिखा दीजिए, उतना पर्याप्त रहता है, हमें मणिबंध की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो हम जानते हैं किस एंगल से, किस जगह से उस मणिबंध में रेखाएं बन रही हैं, किस जगह पे ये बिंदु होगा तो मणिबंध पे ये रेखाएं बनेंगी। बात समझिएगा, केवल मणिबंध से ही जीवन का आकलन नहीं किया जा सकता कि मणिबंध से ही जीवन का आकलन करना भी ये गलत होगा। लेकिन मणिबंध अगर कहा जाए बेहद महत्वपूर्ण फैक्टर अगर कहें Hast Rekha में बनता है। ये मणिबंध है, काफी नीचे है तो मैं इसको ऊपर बड़ा बड़ा बना दे रहा हूं। ये मणिबंध अगर कहा जाए तो तीन रेखाओं के माध्यम से बनता है। अगर तीन रेखाएं बन रही हैं, बेहद अच्छा है, धन के लिए, कर्म के लिए, भाग्य के लिए, कहीं ना कहीं सुखों को दिखाता है अगर तीनों रेखाएं हैं। जिन लोगों की रेखाएं सामान्य है, बहुत ज्यादा पतली नहीं है, बहुत ज्यादा चौड़ी नहीं है, सामान्य है, बेहद अच्छा संकेत है। कुछ हाथों में चार भी होते हैं, बहुत कम होते हैं, एक अलग बात होगी। कुछ हाथों में अगर कहा जाए मणिबंध जो है चार होते हैं। अगर जिनके चार मणिबंध है उसमें कोई दो राय नहीं है, धन इत्यादि चीजों के लिए बेहद अच्छे संकेत देता है। जीवन में बड़ा व्यक्ति को जीवन में बड़ा करके लेके आता है, बढ़ने की एक क्षमता देता है और कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है बड़ा बन जाता है। कहीं लाभ है चार मणिबंध होना, कहीं नुकसान भी है। पुत्र का सुख नहीं मिलता ऐसे लोगों को, कारण कुछ भी हो सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि पुत्र नहीं होगा, मैं ये जरूर कहूंगा कि कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि पुत्र के सुखों में ये कमी को दिखाता है। अगर ये चौथा मणिबंध अगर कहा जाए थोड़ा सा दूरी से बन रहा है, ऐसे लोग विदेश में जाके बसते हैं, विदेश से संबंधित कार्यों को दिखाता है, विदेश में सफलता को दिखाता है, या घर से दूर जाके बसने को ये दिखाता है। व्यक्ति को घर से दूर जाके ले आके वहां पर बसाता है। एक बेहद महत्वपूर्ण अगर कहा जाए चिन्ह होता है जो मणिबंध पे, हालांकि चिन्ह पे आने वाले समय में सभी चिन्हों के बारे में बताऊंगा, लेकिन द्वीप का चिन्ह अगर कहा जाए इस हाथ पे ऐसे करके ये, ठीक है, ये हो गया द्वीप का चिन्ह। अगर आपके हाथ में द्वीप का चिन्ह है मणिबंध के ऊपर, ठीक है, मणिबंध पे उच्च पद को दिखाता है, धन से संबंधित चीजों में प्रबलतम योग बनाता है। और खासकर अगर द्वीप, ठीक है, एक द्वीप है, तीन द्वीप है, पांच द्वीप है, सात द्वीप है, तो बेहद अच्छा। अगर यहां पर द्वीप है, अगर उसमें भी अगर देखा जाए पहले पे या दूसरे पे या दोनों पे अगर ये बन रहा है बेहद अच्छा है। अगर तीसरे पे द्वीप बन रहा है, शारीरिक ऊर्जा में कमी को दिखाता है, शरीर कमजोर होगा, अंदर से कमजोर होगा शरीर। अगर द्वीप का साइन जो है तीनों में कहीं पे बन रहा है तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं को भी दिखाता है ये द्वीप का साइन, इससे संबंधित तनाव को भी दिखाता है द्वीप का साइन। एक होती है चेन टाइप की, या चेन तो गलत कहा जाएगा, यवमाला। यवमाला, यवमाला का मतलब होता है ऐसे करके बनती है ये, एक ही आकार की अगर यवमाला बन रही है, ठीक है, एक ही आकार की अगर यवमाला बन रही है, एक समान है, ये ध्यान दीजिएगा, एक ही तरीके के, मतलब इसके जो गोले आ रहे हैं एक तरीके के बन रहे हैं, ऐसे में कहा जाएगा राजनीति, सरकारी तंत्र बेहद लाभ, व्यवसाय से संबंधित चीजों में बेहद लाभ, व्यवसाय में बढ़ाने को दिखाता है, ये लाभ को दिखाता है। स्त्रियों के अगर हाथ में बन रहा है उल्टे हाथ पे, अगर स्त्रियों के उल्टे हाथ में बन रहा है तो ऐसे में कहा जाएगा पुत्र सुख, पुत्र के संतान का सुख अगर कहा जाए ये दिलाता है, और पति का भी सुख मिलता है धन के साथ में। ध्यान रखिएगा, चेन अलग हो गया, यवमाला अलग हो गई। यवमाला का मतलब जो है ये पूरी तरीके से एक ही बराबर हो, एक ही बराबर, इनका साइज एक ही बराबर हो, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर ये आपके जो है जो मणिबंध है, मणिबंध अगर आपके टूट रहे हैं, टूटे फूटे से हैं, ये दरिद्रता को दिखाता है, उलझनों को दिखाता, कलेश को दिखाता है, दुखों को दिखाता है, कामों में अवरोध को दिखाता है। ये मणिबंध का हिस्सा अगर लटका हुआ है, ये हिस्सा लटका हुआ या ढीला है, ठीक है, लटका हुआ या ढीला है, ऐसे में कहा जाएगा कहीं ना कहीं व्यक्ति आलसी होगा, अपने आलस के कारण अपने जीवन का नुकसान करेगा। पौरुष की कमी को दिखाता है, पौरुष की कमी जीवन में असफलता को दिखाता है अगर ये हिस्सा लटका है। और जिन लोगों की हड्डी निकल रही है, इस जगह पे हड्डी दिखाई दे, बाहर की ओर निकली हुई, भले 3 मणिबंध हो या 4 मणिबंध हो, उतना लाभ नहीं मिलेगा अगर ये हड्डी निकल रही है तो, उतना लाभ नहीं मिलेगा अगर ये हड्डी निकल रही है तो। ये मणिबंध है, ये आपकी जीवन रेखा है। जीवन रेखा को मणिबंध से एक रेखा काट दे। जीवन रेखा को अगर कोई मणिबंध से रेखा आपके काटे, ऐसे लोगों को यात्राएं बहुत सोच समझ के करनी चाहिए। ऐसे लोग अगर कहा जाए गाड़ी चलाने में बेहद सावधानी बरतनी चाहिए। ये दुर्घटना को दिखाता और दुर्घटना वो बड़ी होगी, ये इसको भी दिखाता है। ऐसे में यह भी कहा जाता है यात्राएं निष्फल होती हैं, विवाह से संबंधित चीजों में विलंब को दिखाता है। विवाह में विलंब या विलंब अगर समय पे भी हो गया विवाह, तो कहीं ना कहीं विवाह से संबंधित दिक्कतों को, और खासकर विवाह होने के 3-4 साल के अंदर 3 से 4 सालों का पीरियड निकाल लिया, उसके बाद झगड़ा झंझट वाद विवाद थोड़ा सा बचेगा, ज्यादा नहीं बचेगा। अगर रेखा जीवन रेखा को काट के निकल जाए, ये भाग्य रेखा, ये स्वास्थ्य रेखा और स्वास्थ्य रेखा को काटती हुई मणिबंध से छूती हुई एक रेखा जाए, खराब है, स्वास्थ्य के लिए खराब है। ये दुर्भाग्य को भी दिखाता है, ये आजीवन संघर्ष को दिखाता है, सुखों में कमी करता है, वो सुख किसी भी प्रकार का हो सकता है। व्यवसाय से संबंधित चीजों में नुकसान को भी दिखाता है, व्यवसाय में नुकसान को भी दिखाता है। एक बिंदु और मैं बताता हूँ, बेहद अच्छा, इसकी अगर मैं बात कही है तो इसको भी ध्यान से देख लीजिए। ये आपकी भाग्य रेखा है, यहां मैं बता देता हूं, ये आपका मणिबंध है, मणिबंध से छूती हुई एक भाग्य रेखा, ठीक है, मणिबंध से छूती हुई एक भाग्य रेखा, उसके बगल में त्रिकोण का बनना, त्रिकोण में किसी प्रकार की कोई रेखा ना जाए, त्रिकोण मतलब ये रेखाओं का जाल या रेखा काटे ना त्रिकोण को, और उसके ठीक बगल से आपकी अगर भाग्य रेखा निकल रही है और यहां तक आ रही है, ऐसे में ये कहा जाएगा जीवन पर्यंत व्यक्ति के पास धन रहेगा, सुख सुविधाओं की अनुभूति होगी। ऐसे लोगों के पास वाहन बड़े अच्छे होते हैं, गाड़ियां बड़ी अच्छी होती हैं, कम मेहनत में ज़्यादा लाभ को दिखाता है, कम मेहनत करनी पड़ेगी, लाभ ज़्यादा मिलेगा। मोक्ष की प्राप्ति को भी दिखाता है, मोक्ष की प्राप्ति, और कहीं ना कहीं संतान से संबंधित सुखों को भी ये दिखाता है। बेहद अच्छा कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र में। आने वाले समय में मणिबंध से संबंधित और भी कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा आपको। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।